हेलो दोस्तों, मैं हूं Filmi Girl, हाजिर हूं आप सबके लिए एक और वीडियो लेकर। I hope कि मेरा ये वीडियो आप सब लोग को ज़रूर पसंद आएगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम एस आर के की मूवी डंकी और प्रभास की मूवी सलार के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि हम सभी को पता है कि एस आर के की फिल्म डंकी के मेकर्स डंकी का प्रमोशन करना शुरू कर दिया और भाई साहब जो पोस्टर रिलीज़ किया गया है उसने तो हर किसी का दिमाग हिला डाला है। बैक पोस्ट वाला पोस्टर है, लेकिन उसमें एस आर के का कहीं पे भी नाम नहीं लिखा है। हालांकि मेकर्स का ये कोई गेम प्लान है या फिर मेकर्स का प्रमोशन करने का एक नया तरीका है, वो सब तो मेकर्स को ही पता होगा, लेकिन एक पोस्टर ने डंकी का क्रेज़ और भी ज़्यादा बढ़ा दिया। वहीं अगर सलार फिल्म के बारे में बात की जाए तो प्रशांत नील सलार को लेकर अभी तक कोई भी अपडेट नहीं दिए हैं। फिलहाल तो हम सबको ऐसा लग रहा था कि जिस दिन प्रभास का बर्थडे होगा उस दिन शायद हम लोगों को कोई बड़ा सरप्राइज मिले, या तो फिल्म का टीजर रिलीज़ किया जाए या फिर ट्रेलर रिलीज़ किया जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। प्रभास का जिस दिन बर्थडे था उस दिन पोस्टर रिलीज़ किया गया, वो भी कैसे पोस्टर थे जो ऑलरेडी पहले रिलीज़ किए गए थे, उसे एक फ्रेम में करके हम लोगों को दिखाया गया, जिसकी वजह से फैंस काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हुए। मतलब हम लोगों का ना इस दिन का बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार था कि शायद प्रभास के बर्थडे पर हमें फिल्म का टीज़र या फिर कोई नया पोस्टर या फिर कोई और बड़ी अपडेट फिल्म से रिलेटेड हम लोगों को मिले, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। फिल्म 28 सितंबर को रिलीज़ होने वाली थी। अगर ये फिल्म उसी वक्त रिलीज़ होती तो आज ना कुछ और ही बात होती, क्योंकि उस वक्त सलार फिल्म का क्रेज़ बहुत ही ज़्यादा था, इसकी हाइप बहुत ही ज़्यादा थी और इसको लेकर ना ऑडियंस बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थी। वहीं अगर अब बात करें तो ऑडियंस के अंदर से ऐसा लग रहा है जैसे सलार फिल्म की एक्साइटमेंट धीरे धीरे ख़त्म हो जा रही है और मेकर्स भी एक्साइटमेंट को पैदा करने के लिए कुछ नया बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं। अगर डंकी फिल्म के बारे में बात करें तो राजकुमार हिरानी ने डंकी मूवी का प्रमोशन करना स्टार्ट कर दिया है। एक पोस्टर के जरिए उन्होंने यह चीज़ बता दी है कि पोस्टर में हमें किसी चीज़ की नीड नहीं है जिसे ऑडियंस को ये लगे कि ये डंकी मूवी का पोस्टर है, बल्कि डंकी का कंटेंट ही काफ़ी है जिसे ऑडियंस को ये लग जाएगा कि ये डंकी मूवी का ही पोस्टर है। हालांकि जो पोस्टर रिलीज़ किया गया उसमें एस आर के का फेस तो नहीं दिख रहा है, लेकिन उस पोस्टर में बहुत कुछ हम लोगों को दिखा दिया गया है। ये जो पोस्टर है वो बहुत ही ज़्यादा यूनिक है और इस पोस्टर की वजह से डंकी फिल्म को लेकर और भी ज़्यादा हाइप बन गई है। वहीं सलार फिल्म के बारे में बात करें तो सलार फिल्म से अभी ऐसा कुछ रिवील नहीं किया गया है जिससे ऑडियंस को ऐसा लगे कि सलार फिल्म का प्रमोशन स्टार्ट कर दिया गया है। हालांकि हम लोग ट्विटर पे देख सकते हैं जो वो प्रभास वाली इमोजी थी वो फिर से आना स्टार्ट हो गई। जब 28 सितंबर को ये फिल्म रिलीज़ होने वाली थी तब ऐसी इमोजी हमें देखने को मिली थी, लेकिन अब जब ये फिल्म 22 दिसंबर को रिलीज़ हो रही है तो उससे पहले यानी कि धीरे धीरे इसका प्रमोशन स्टार्ट होना शुरू हो गया है। एक इमोजी के ज़रिए मेकर्स ने इस चीज़ की शुरुआत कर दी है। हम सभी को पता है कि प्रभास की फिल्म सलार 22 दिसंबर को थिएटर में रिलीज़ होगी। वहीं एक दिन पहले KRK की मूवी डंकी रिलीज़ होगी। अगर ऐसे में देखा जाए तो राजकुमार हिरानी सलार फिल्म के मेकर से एक कदम आगे ही हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत सोच समझकर फिल्म की रिलीज़ डेट अपने पीछे की है। मतलब कि जब सलार फिल्म रिलीज़ होगी उसके एक दिन पहले डंकी मूवी रिलीज़ होगी। जितने भी ऑडियंस रहेंगे सब डंकी देखने जाएंगे। अगर डंकी अच्छी मूवी निकल गई तो जो सलार फिल्म को देखने जाएगा वो उसको नहीं बल्कि डंकी मूवी को देखने जाएगा। मेकर्स ने बहुत सोच समझकर ये प्लान किया है। हालांकि अब ये देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है कि थिएटर में कौन सी मूवी हंगामा मचाती है, क्योंकि सलार भी कम मूवी नहीं है, इसका केजीएफ से कनेक्शन है। अगर इस फिल्म में रॉकी भाई का कैमियो दिखा दिया गया तो पासा पलट सकते हैं। मतलब आप समझ रहे हैं ना कि जितने ऑडियंस वहाँ मूवी देखने जाएंगे कम से कम उसके आधे ऑडियंस तो उस फिल्म को देखने ज़रूर जाएंगे। अगर मैं अपनी बात बताऊँ तो मुझको ऐसा लगता है कि ओवरसीज़ और हिंदी मार्केट में सलार मूवी डंकी मूवी से पीछे रहेगी, क्योंकि मेकर्स ने क्रेज़ ही ऐसा बना दिया है। सलार फिल्म के जो मेकर्स हैं वो सलार फिल्म को लेकर कोई अपडेट ऑडियंस के साथ साझा ही नहीं कर रहे हैं। वहीं डंकी मूवी के जो मेकर्स हैं उन्होंने पोस्टर रिलीज़ कर दिया और तो और दो नवंबर को KRK का बर्थडे है, तो हो सकता है कि इस खास मौके पर डंकी फिल्म का टीज़र रिलीज़ किया जाए। हो सकता नहीं, हंड्रेड परसेंट है कि कुछ ना कुछ अपडेट हमें इस दिन ज़रूर मिलेगी। और एक चीज़ तो कंफर्म है कि डंकी मूवी का टीज़र इसी दिन रिलीज़ होगा। फिलहाल तो अब दो नवंबर को ही पता चलेगी क्या हमें डंकी मूवी का टीज़र देखने को मिलेगा या फिर डंकी से कोई और अपडेट हम लोगों के साथ शेयर की जाएगी। वहीं अगर सलार के बारे में बात करें तो हो सकता है कि प्रशांत नील किसी अच्छे वक्त का इंतज़ार कर रहे हों, क्योंकि प्रशांत नील ने भी बहुत अच्छी अच्छी फिल्में बनाई हैं, हम सभी को पता है। केजीएफ तो उनकी ही मूवी थी, तो हो सकता है कि प्रशांत नील भी कोई गेम खेलने वाले हो, एक बहुत बड़ा गेम, ठीक है, जो हम लोगों ने सोचा भी ना हो। हो सकता है कि वो सही वक्त का इंतज़ार कर रहे हो सलार का टीज़र रिलीज़ करने के लिए और उसका ट्रेलर रिलीज़ करने के लिए। वैसे जो भी हो, इस साल Dunki VS Salaar का सबसे बड़ा क्लैश हम लोगों को देखने को मिलने वाला है। फिलहाल तो अब ये देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है कि ऑडियंस किस फिल्म को ज़्यादा सपोर्ट करती है और थिएटर में कौन सी मूवी राज करती है। तो दोस्तों, आप किस फिल्म को थिएटर में देखने जाएंगे, KRK की मूवी डंकी या फिर प्रभास की फिल्म सलार? और दोनों फिल्मों के बारे में आपकी क्या राय है, फटाफट कमेंट करके बताइए। और मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।